दोस्तों, आपने बहुत सारे एम्पलीफायर बोर्ड देखे होंगे और यूज भी किए होंगे, बट ये जो एम्पलीफायर बोर्ड आज मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बहुत ही यूनिक है और बहुत ही स्पेशल फीचर के साथ आता है। इसमें जो स्पेशल फीचर दिया गया ना वो आपको किसी भी एम्पलीफायर में देखने के लिए नहीं मिलेगी। ये दिल जीत लिया भाई इस एम्पलीफायर बोर्ड ने। सबसे पहले बता दूं, ये एमवी कलेक्शन का एम्पलीफायर बोर्ड है और यहाँ पर भाई ये 2500 वाट आरएमएस में आता है। एंड यहाँ पर जो स्पेशल फीचर इसमें है वो मैं आपको पहले एम्पलीफायर बोर्ड की आप क्वालिटी देख लो। हीट सिंक क्वालिटी भाई, अगर इसके वजन की बात करूँ तो तीन से साढ़े तीन किलो का ये एम्पलीफायर आता है 2500 वाट में। और यहाँ पर आप ट्रांजिस्टर गिन सकते हैं, पंद्रह एक साइड और पंद्रह एक साइड, ये तीस ट्रांजिस्टर वाला ही एम्पलीफायर बोर्ड है। इसमें जो स्पेशल फीचर आ रहा है ना वो है स्पीकर शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन वाला। जी हाँ दोस्तों, वो सबसे खास यहाँ पर मुझे और सबसे अच्छा यहाँ पर फीचर लगा। अक्सर आपने देखा ना एम्पलीफायर्स में जब स्पीकर की wire अगर शॉर्ट हो जाती है तो एम्पलीफायर के खराब होने के चांसेस नब्बे प्रतिशत होते हैं। लेकिन ये जो एम्पलीफायर है अगर इसकी स्पीकर पे भी wire अगर शॉर्ट हो जाती है तो ये प्रोटेक्शन मोड पे चला जाता है। अभी कुछ दिनों बाद मैं इसका पूरा असेंबलिंग का वीडियो लेके आऊँगा, कैबिनेट वगैरह सब कुछ मैंने मंगवा लिया है और पूरा असेंबल करके आपको दिखाऊंगा। उस टाइम पे इसके फीचर की भी मैं आपको स्पेशली पूरा डेमो दूंगा। फिलहाल आपकी कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ, वायरिंग का आपको थोड़ा आइडिया दे देता हूँ। और सबसे पहले आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो कनेक्टर मिलता है इसमें आपको तीन लाइट्स देखने के लिए मिलती हैं। सभी लाइट्स का अपना अपना काम है। ये पावर को इंडिकेट करती है और ये आपके सिग्नल को इंडिकेट करती है। और तीसरी वाली है प्रोटेक्शन मोड वाली लाइट। अगर आपके स्पीकर की दोनों wire आपस में जॉइंट हो जाती हैं, आप टेपिंग करना कभी भूल जाते हैं या फिर टेपिंग लूज हो जाती है, दो wire आपस में शॉर्ट हो जाती है ना स्पीकर की, तो ये प्रोटेक्शन मोड पे चला जाता है। ये लाइट जल जाती है तो समझ लीजिए स्पीकर की wire शार्ट हुई है। यानी कि एक लाइट के इंडिकेट होने से आप स्पीकर की wire शार्ट होने का पता कर सकते हैं। अगर स्पीकर भी कभी शॉर्ट हो जाता है ना तो उस पर भी ये प्रोटेक्शन मोड पे चला जाता है। यानी कि बहुत ही भाई स्पेशल फीचर मैं इसे कहूँगा। तो यहाँ पर इन्होंने ऐड कर दिया है। साथ में इसमें आपको थर्मोस्टेट का भी ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि आप अगर चाहें तो टेम्परेचर के लिए यहाँ पर थर्मोस्टेट के कनेक्शन यहाँ पे कर सकते हैं हीट सिंक के साथ में। अगर कभी आप फैन भी ऐड नहीं करेंगे तो ये थर्मोस्टेट इसको सिग्नल दे देगा कि ओवर हीट हो रहा है, ये भी प्रोटेक्शन मोड पे चला जाएगा। यानी कि एक थर्मोस्टेट लगाने से आपके यहाँ पर एम्पलीफायर में है ना प्रोटेक्शन पूरा पूरा बन जाता है। ये जो सर्किट है इसके स्पीकर प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर दिया गया है। बाकी इसमें वायरिंग का अगर आपको बताऊं तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर बता दूं, यहाँ पर आप प्लस माइनस ग्राउंड का दे सकते हैं। आपके पास अगर साठ जीरो साठ, अस्सी जीरो अस्सी या फिर जो भी आपके पास ट्रांसफार्मर हो, जिस हिसाब से सहूलियत के हिसाब से आप यहाँ पर दे दो। इसमें पावर सप्लाई लगा के प्लस माइनस और ग्राउंड, और ये स्पीकर के यहाँ पर कनेक्शन होंगे प्लस माइनस के, और यहाँ पर एसी ट्वेल्व वोल्ट जाएगा और ये थर्मोस्टेट का है। और यहाँ पर भाई आपको ट्वेल्व वोल्ट एसी ही देना है, क्योंकि बगल में आपको रेक्टिफायर जब भी आपको देखने के लिए मिलता है तो आप, आपको यहाँ पर एसी ही देना रहता है।
और यहाँ पर आपको इनपुट देना रहेगा, जो भी सिग्नल आप कर रहे हैं लेफ्ट या फिर राइट, आप यहाँ पर इनपुट दे देंगे। तो इस तरीके से भाई इसके सारे कनेक्शन हो गए और बहुत ही जल्द इसके असेंबलिंग का पूरा वीडियो लेके आऊँगा, एक एक करके आपको इसकी सभी चीज़ें ना ज्वाइन करके पूरा असेंबल करना बताऊंगा, तो वेट कीजिए। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हो, आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये बोर्ड सिर्फ एक चीज़ की वजह से बहुत ज़्यादा भाई स्पेशल हो जाता है, वो है स्पीकर प्रोटेक्शन इसमें दिया गया है। अक्सर इसी वजह से बहुत ज़्यादा एम्पलीफायर हमारे ख़राब हो जा रहे थे, तो ये चीज़ यहाँ पर ऐड करके इन्होंने बहुत अच्छा काम कर दिया है। तो चलिए भाई, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर लेना और एक प्यारा सा कमेंट कर सकते हैं। और हाँ, दोबारा से बता, खरीदने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर परचेज कर सकते हैं। Take care.